पिछले वीडियो में हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था कि क्या विभिन्नताएँ महत्वपूर्ण हैं या नहीं। इसे समझने के लिए हम शीतोष्ण ठंडे जल में पाए जाने वाला एक जीवाणु का उदाहरण लेंगे। कल्पना कीजिए कि जल का तापमान वैश्विक ऊष्मीकरण, जिसे हम अंग्रेजी में ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, के कारण बढ़ गया है, किंतु जीवाणु को शीतोष्ण जल में रहने की आदत है, तो इस प्रकार तो इन्हें मर जाना चाहिए। फिर भी आपको कुछ जीवाणु जिंदा मिलेंगे। फिर ये जीवाणु जीवित कैसे रह गए? जनन के दौरान जीवाणु के डीएनए में विभिन्नता आ गई, जिन्होंने इन्हें गर्म जल में रहने के लिए प्रतिरोधी बना दिया, जिसके कारण ये जीवित रह गए। उसी प्रकार यदि हम बड़े जीवों जैसे पौधे, जंतुओं की बात करें तो हम देखेंगे कि प्रत्येक जनसंख्या का एक निश्चित स्थान है जहां वो जनन करते हैं। पारिस्थितिक तंत्र, जिसे हम इकोसिस्टम कहते हैं, में वह स्थान जहां एक जीव रहता है और अपने आसपास के लोगों के साथ घुलता मिलता है। उदाहरण के लिए मधुमक्खी तथा उसका छत्ता। तथा डीएनए के प्रतिलिपिकरण की स्थिरता शारीरिक ढांचे को बनाए रखने तथा स्थान भरने के लिए महत्वपूर्ण है। कृपया इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें। इस प्रकार जनन प्रजातियों की जनसंख्या के स्थिरीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। परंतु क्योंकि हम तापमान, बारिश आदि के कारण में आ रहे बदलावों को नियंत्रित नहीं कर सकते हैं, ये विभिन्नताएँ प्रजातियों को विभिन्न वातावरण में जीवित रहने का कुछ मौका देती है। इसलिए हम कह सकते हैं कि विभिन्नताएँ प्रजातियों की जनसंख्या को जीवित रहने के लिए बहुत ही आवश्यक है। इसे अपनी कॉपी में नोट कर लें।